हेलो जी, क्या हाल चाल है सबके। आपका स्वागत करता हूँ फिर से एक नई सिंपल, मज़ेदार और बहुत ही बेहतरीन वीडियो में, जो कि बहुत छोटी सी वीडियो होने वाली है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा आपका। और इस वीडियो में आपने टाइटल पढ़ लिया होगा, तो इस वीडियो में हम लैंप का टेक्सचर बनाने वाले हैं। अब आप कहोगे लैंप का टेक्सचर कैसा है, तो आपने अगर लैंप देखा है तो उसमें अगर लाइट ग्लो हो रही होती है, अगर ये आपका लैंप है, इसमें अगर लाइट ग्लो हो रही है तो इसके ऊपर लाइट आ रही होती है, इसके नीचे लाइट आ रही होती है और साथ ही साथ में एक हल्की सी लाइट इसके आर पार हमें नज़र दिख आ रही होती है। मतलब इसमें आपको ऐसा नहीं है कि बल्ब नज़र आएगा या कुछ और नज़र आएगा, आपको केवल लाइट नज़र आ रही होती है। तो उससे क्या होता है कि आपको लैंप का फील आता है कि हाँ वो लैंप है। अगर फॉर एग्जांपल यही है, अगर है, हमने इस पर क्या किया हुआ है कि ये इसको सेलेक्ट करके इस पर एक नॉर्मल vray material प्लेस किया हुआ है। नॉर्मल यहाँ से vray material हमने उठाया और इसको यहाँ पे सेलेक्ट करके प्लेस कर दिया है। इसको चलो हटा देते हैं ताकि एक नया मटेरियल आपको नज़र आएगा। तो ये नॉर्मल मटेरियल हमने vray material यहाँ पे प्लेस किया हुआ है और इसको अगर हम रेंडर करते हैं तो आप देखोगे यहाँ पे कोई भी हमें लाइट, अगर सिर्फ मैं इसको रेंडर करूँ तो आप देख रहे हो ऊपर लाइट आ रही है, सॉरी इसको मैं वापस यहाँ कर देता हूँ, नीचे लाइट आ रही है, ऊपर लाइट आ रही है, लेकिन कोई भी लाइट इसके थ्रू नहीं आ रही है। लेकिन आना तो इसी के थ्रू चाहिए क्योंकि ये लैंप है। तो vray material से ये कभी भी पॉसिबल नहीं होगा। बहुत लोग क्या करते हैं, रिफ्रैक्शन डाल देते हैं, उसके बाद फॉलो ऑफ डाल देंगे उसमें, तो भाई वो सही तरीका नहीं है यार। रिफ्रैक्शन तुम कैसे डाल सकते हो? तो मतलब डालने को तो कोई भी डाल दे, कुछ भी डाल दे, लेकिन एक सही तरीका होता है, एक रियलिज्म लाना होता है हमारे रेंडर में, तभी वो परफेक्शन के करीब जाता है। कोई भी रेंडर इतना रियलिस्टिक तो नहीं है कि वो परफेक्शन के करीब चला जाए। जब तक उसमें इम्परफेक्शन ना हो ना, तब तक वो रियल रियलिज्म नहीं आएगा। लेकिन इतना इम्परफेक्शन नहीं चाहिए भाई, ऐसा नहीं करना है। तो इसमें क्या हुआ, हमने एक नॉर्मल vray material प्लेस किया। अब हमें वो चीज़ मिली नहीं, हम वो चीज़ लाएं कैसे? तो उसके लिए यहाँ पे vray ने एक मटेरियल प्रोवाइड किया हुआ है, vray two sided material. Vray two sided material अब क्या काम करेगा? अगर आपने मेरा कर्टन वाला वीडियो देखा है तो उसमें भी मैंने ये यूज़ किया था और उसमें भी काफ़ी सही आपका रिस्पॉन्स आया था। तो वही मटेरियल हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, vray 2sidedmtl। और मैं एक काम करता हूँ, इस पर ये vray 2sidedmtl प्लेस कर देता हूँ। अब देखो यहाँ पे।
ये प्लेस करने के बाद हमें कुछ नज़र ही नहीं आ रहा है, गायब है, क्योंकि आप यहाँ के अगर पैरामीटर पे देखोगे तो फ्रंट मटेरियल पे हमारा कोई भी मटेरियल नहीं लगा है, तो हमें यहाँ एक मटेरियल प्लेस करना है और बैक मटेरियल यहाँ पे अभी लॉक्ड है। तो सबसे पहले हम फ्रंट मटेरियल की बात करते हैं, फिर हम बैक मटेरियल पे आएंगे, उसके बाद नीचे के पैरामीटर्स पे बात करेंगे। तो यहाँ पे हमने फ्रंट मटेरियल पे जहाँ इसको प्लेस किया, नोड कनेक्ट किया। हाँ, और दूसरी बात ये कि अगर आपको ये स्लेट मटेरियल एडिटर पे काम करने पे दिक्कत हो रही है तो इस पे भी मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है जो कि आई बटन पे आपको नज़र आ रहा है, तो आप उस पर जाके क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हो। लेकिन इसके बाद, क्योंकि ये वीडियो इतना बड़ा नहीं है, इतना ज़्यादा टाइम नहीं लेगा और ना ही इतना ज़्यादा यूज़ है इसमें मटेरियल्स का, तो आप बड़े आसानी से समझ सकते हो चीज़ें कि कैसे हो रहा है। उसके बाद आप जाके वो वीडियो देख सकते हो। तो यहाँ पे हमने फ्रंट मटेरियल जहाँ प्लेस किया, आप देखो यहाँ से जो लाइट है वो हमें नज़र आने लगी है और ये लाइट लैम्प की तरह ही नज़र आ रही है, ऐसा नहीं है कि वो लाइट पूरी आर पार हमें नज़र आ रही है। तो ऐसा लैम्प की तरह नज़र क्यों आ रही है? क्योंकि इसमें ट्रांसलूसेंसी है। अब एक होता है ट्रांसपेरेंट, एक होता है ट्रांसलूसेंट, दोनों में डिफरेंस क्या है? ट्रांसपेरेंट से आप आर पार देख सकते हो क्लियरली, कोई भी ऐसा नहीं होगा कि आपको ब्लरनेस दिख रही है या कुछ और दिख रहा है। लेकिन ट्रांसलूसेंट मटेरियल में आपको ब्लर सा दिखता है। ये हमें सिक्स्थ या सेवन्थ या फिफ्थ में शायद फिज़िक्स में पढ़ाया गया था, आ, फिर फिज़िक्स तो नहीं बोलूँगा, साइंस में पढ़ाया गया था एक्चुअल में। तो इससे मतलब अब मैं इतना फिज़िक्स में नहीं घुसूँगा या साइंस में नहीं घुसूँगा। तो ट्रांसलूसेंट और ट्रांसपेरेंट का डिफरेंस यही है कि ट्रांसपेरेंट में आप क्लियरली देख सकते हो, आर पार देख सकते हो अगर एक कोई भी मटेरियल है तो, और ट्रांसलूसेंट में आप देख तो सकोगे लेकिन क्लियर नहीं देख सकोगे कि वो उसके पार क्या है। तो यहाँ पे ट्रांसलूसेंट मटेरियल लगा हुआ है जिससे आप अंदर का बल्ब तो नहीं देख सकते हो, लेकिन हाँ उसका ग्लो जो है उसके थ्रू हमें नज़र आ रहा है, जो मटेरियल लगा हुआ है, जो कि यहाँ पे शेड लगा हुआ है उसके थ्रू हमें नज़र आ रहा है। लेकिन ये अभी भी रियलिज़्म की तरफ तो नहीं जा रहा है, क्योंकि जाहिर सी बात है इसमें अभी इन थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि ये गलत है, बहुत ज़्यादा प्लेन सा है। तो इसमें अब क्या करना है, अगर आपने लैंप देखा है तो उसमें लैंप का जो शेड होता है, जो उसका हुड होता है, उसमें टेक्सचर होता है, एक पैटर्न होता है, फैब्रिक पैटर्न होता है। तो वो पैटर्न अगर हम इस पर लगाते हैं तो शायद अच्छा लगे, करके देखें। लेकिन उससे पहले ट्रांसलूसेंसी की अगर बात करें तो यहाँ पे हमें जो ट्रांसलूसेंसी का है वो कलर सेलेक्टर मिल जाता है, जिसमें आप नीचे या ऊपर अपने हिसाब से ड्रैग करके सेट कर सकते हो। अब आप सेट क्या कर रहे हो, ट्रांसलूसेंसी। ट्रांसलूसेंसी मतलब आप इसको जितना वाइट की तरफ ले जाओगे ये उतना ज़्यादा ट्रांसलूसेंट हो जाएगा और लाइट उतनी ज़्यादा पास होगी, और इसको जित-, जितना आप ब्लैक की तरफ ले जाओगे वो उतना कम ट्रांसलूसेंट होगा और लाइट कम पास होगी। तो ये अपने मूड के हिसाब से आप सेट कर सकते हो। अगर आपका थोड़ा कोजी वाला सीन है तो इसमें आप लाइट कम ला सकते हो, आपका ब्राइट सीन है तो उसमें लाइट थोड़ा ज़्यादा ला सकते हो। ये बिल्कुल आपके सीन के ऊपर और आपके ऊपर डिपेंड करेगा। बाकी अभी हम इसको थोड़ा बीच में ही रखते हैं। और यहाँ पे आपको नो मैप का ऑप्शन दिख रहा है। नो मैप का मतलब यही है कि आप यहाँ पे कोई भी बिट, बिट मैप यूज़ कर सकते हो। तो हम यहाँ पे एक टेक्सचर यूज़ करने वाले हैं, एक फैब्रिक का टेक्सचर या लैम्प का टेक्सचर यूज़ करने वाले हैं, जो कि मैंने गूगल से ही डाउनलोड किया है। आप भी कर सकते हो, आप गूगल पे डाल सकते हो सीमलेस मटेरियल, आपको lamp seamless material या lamp texture seamless ऐसे करके आप डाल सकते हो। तो यहाँ पे आपको ये आ जाएगा। मैं अगर आपको इमेज दिखाऊं तो ये देखो, ये इमेज मैंने डाउनलोड की थी। तो ये मटेरियल आपको बड़े इजीली नेट से मिल जाएगा और भी बहुत तरह के मिल जाएंगे, आप अलग-अलग एक्सपेरिमेंट कर सकते हो अपने लैम्प के साथ। तो यहाँ पे जहाँ हमने जब मैप लगा दिया तो आप देख सकते हो किस तरह का टेक्सचर हमें नज़र आने लगा है। ये अब रियलिज्म की तरफ जा रहा है। इसके बाद आप यहाँ पे देखोगे हंड्रेड लिखा हुआ है। हंड्रेड क्या है? ये परसेंट है। ये परसेंट दिखाता है कि जो आपने मैप लगाया हुआ है वो कितने परसेंट पे काम कर रहा है। फॉर एग्जांपल अभी जो आपने मैप लगाई है हंड्रेड परसेंट पे है। आप अगर इसको आप फिफ्टी कर दोगे तो इसका जो, जो इसका टेक्सचर हमें दिख रहा था वो अब फिफ्टी परसेंट पे दिखेगा। तो इस तरीके से आप इसके टेक्सचर को कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हो और साथ ही साथ ट्रांसलूसेंसी भी काम करेगी। अगर आप चाहते हो लाइट कम आए तो आप यहाँ से लाइट कम कर सकते हो, और चाहते हो टेक्सचर थोड़ा ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाए तो आप यहाँ पे सेवेंटी कर लो। तो टेक्सचर भी इंक्रीज़ हो गया, लाइट भी कम हो गई, और अपने हिसाब से सेट कर लो ताकि आपको आप, आपको भी अच्छा लगे और सीन में भी अच्छा लगे। जैसे कि मुझे ये थोड़ा सही लग रहा है, इसको सिक्सटी फाइव कर लेता हूँ, टेक्सचर थोड़ा और कम कर लेता हूँ, ज़्यादा टेक्सचर नहीं चाहिए मुझे। तो अब आप देखोगे इस पर टेक्सचर भी आ गया है और अभी ये रेंडर इतना क्लियर नहीं है तो आपको ये फील आ रहा होगा कि शायद टेक्सचर ना नज़र आए, लेकिन एक बार रेंडर हो जाएगा अच्छी क्वालिटी में तो आपको पूरा टेक्सचर नज़र आएगा अच्छे तरीके से। तो इस तरीके से आप एक रियलिस्टिक, रियलिज्म वाला lamp texture बना सकते हो। और आपका मैंने बहुत कम वक्त लिया है और इतनी सही चीज़ बताई है, तो अगर आपको पसंद आया ये तो प्लीज़ लाइक ठोक देना और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। बहुत लोग वीडियो देख के जा रहे हो, सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, यार बुरा लगता है, प्लीज़ कर दो, सब्सक्राइब कर दो और शेयर भी करना, क्योंकि इस जगह पे मैं बहुत बार फंसा हूँ। I hope आप ना फंसे हो। अगर कोई फंस रहा है तो प्लीज़ ये है आपके लिए वीडियो, देखो और शेयर करो। So thank you so much for watching and stay tuned.